नमस्कार दोस्तों, नौलिंग धाम स्टडी चैनल आप सबका एक बार स्वागत करता है। दोस्तों, आज पाषाण काल भाग दो, मध्य पाषाण काल पर हम बात करेंगे। दोस्तों, पाषाण काल तीन भागों में बांटा गया है, पुरा पाषाण काल या निम्न पुरा पाषाण काल, मध्य पुरा मध्य पाषाण काल एवं नव पाषाण काल। दोस्तों, पुरा पाषाण काल या निम्न पुरा पाषाण काल हम पहले पाठ में पढ़ चुके हैं और मध्य पाषाण काल को पढ़ने से पहले हमें पुरा पाषाण काल को समझना जरूरी है। दोस्तों, अब हम सीधे मध्य पाषाण काल पर बात करेंगे। हिमयुग प्लीस्टोसीन समाप्त होने लगता है। पाषाणकालीन संस्कृति में 9000 ईस्वी पूर्व के आसपास एक मध्यवर्ती अवस्था आती है जिसे मध्य पाषाण युग के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, हमने पढ़ा था कि पूरा पाषाण काल में हिमयुग में रहता था मानव, प्लीस्टोसीन काल में रहता था, लेकिन इसमें बदलाव आया, यह अपनी मध्य अवस्था में आया, इसीलिए इसे मध्य पाषाण काल कहते हैं, क्योंकि जलवायु में जो परिवर्तन हो रहा था यह अपने बीच की अवस्था में था, इसीलिए इसे दोस्तों मध्य पाषाण काल कहा जाता है। मध्य पाषाण काल की खोज की बात अगर करें हम तो मध्य पाषाण काल की खोज अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में सी एल कार्लाइल ने की। इन्होंने विंध्य क्षेत्र से लघु पाषाण खोजे। दोस्तों, कल हमने पढ़ा था कि पुरा पाषाण काल की खोज रॉबर्ट ब्रूसफुट ने अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में की थी। ठीक उसके चार साल बाद दोस्तों मध्य पाषाण काल मध्य पाषाण काल की खोज अठारह सौ सड़सठ में सी एल कार्लाइल ने की। कार्लाइल चार अक्षर का चार अक्षर मतलब चार साल के बाद, तिरसठ के चार साल बाद। दोस्तों, अगर हम दोनों चीज़ को एक साथ लेके चलेंगे तो हमें याद रखने के लिए सहायता मिलेगी। इसके बाद दोस्तों, जैसे पुरा पाषाण काल का मानव आखेटक, शिकारी, खाद्य संग्राहक था, ऐसे ही मध्य पाषाण काल का मानव भी आखेटक, शिकारी और खाद्य संग्राहक तो था ही, साथ में उसने एक नया काम शुरू कर लिया, पशुपालन। वह पशुपालक भी बन गया। प्रश्न पूछता है कि मनुष्य कब पशुपालक बना या मनुष्य ने कब से पशुपालने प्रारंभ किए? तो दोस्तों, मध्य पाषाण काल से ही मनुष्य ने पशु पालने आरंभ किए। पशुपालन की शुरुआत की बात अगर करें हम तो यह मध्य पाषाण काल में होती है, लगभग पाँच हजार ईस्वी से छः हजार ईस्वी पूर्व तक। दोस्तों कहीं पर आपको छः हजार ईस्वी पूर्व भी दिया रहेगा और कहीं पर पाँच हजार पाँच सौ ईस्वी पूर्व भी। अब दोस्तों इसमें ऑप्शन हमें देखना है कि कौन सा नज़दीक में आ रहा है, और जहाँ तक है एक ही चीज़ देगा, दोनों चीज़ नहीं दे सकता। या तो छः हज़ार ईस्वी पूर्व देगा या तो पाँच हज़ार पाँच सौ ईस्वी पूर्व देगा। जो पशुपालन का पहला साक्ष्य है दोस्तों, यह राजस्थान के बागौर से प्राप्त होता है। और जो पहला पशु पाला था आदमी ने वह कुत्ता था। यह प्रश्न भी कई बार एग्जाम में पूछता है कि मानव द्वारा पाला गया प्रथम पशु क्या था। तो मानव द्वारा जो पाला गया प्रथम पशु था दोस्तों वह कुत्ता था। और आदमगढ़ भी एक वह प्रमुख स्थल है जहाँ से पशुपालन के प्रमाण मिलते हैं हमें लगभग छह हजार ईस्वी पूर्व के। दोस्तों मध्य पाषाण काल के औजार सूक्ष्म थे, माइक्रोलिथिक थे, इसीलिए मध्य पाषाण काल को हम मध्य पाषाण काल को हम माइक्रोलिथिक काल भी कहते हैं। मध्य पाषाण काल के औजार किसके बनाए जाते थे दोस्तों? ये जैपसर और चट के बनाए जाते थे। और इस काल की सबसे खासियत ये रही है कि दोस्तों पूछता है कि मध्य पाषाण काल की क्या विशेषता है, तो इसकी विशेषता ये है कि इसमें सूक्ष्म थे, जो हथियार बनने लगे थे पत्थरों के, वो सूक्ष्म थे, नुकीले थे और ब्लेड नुमा थे, त्रिकोण थे, इनकी ये विशेषता रही है। और नवचंद्राकार के थे। और औजार कौन कौन से थे? ये औजार थे बेधक है, बेधक खुरचनी है, छुरकाए चाकू है, फलक और स्थूल शल्क मतलब हत्थे लगे वाले औजार भी इस काल में बनने लगे थे। और मध्य पाषाण काल के औजार जैसा कि आप जानते हैं जैपसर और चट से बनाए जाते थे। मध्य पाषाण काल के स्थलों की बात करें तो इसमें प्रमुख स्थल सिंध है, राजस्थान है, गुजरात है, मध्य प्रदेश है और उत्तर प्रदेश है। राजस्थान जहाँ से हमें पुरातत्व साक्ष्य मिलते हैं वह बागौर है राजस्थान का, लंगनाज है गुजरात का और भीमबेटका और आदमगढ़ है मध्य प्रदेश के। और उत्तर प्रदेश के भी कई ऐसे स्थल हैं दोस्तों जहाँ से मध्य पाषाण काल संबंधी अनेक पुरातात्विक साक्ष्य उपलब्ध हैं।
दोस्तों, उत्तर प्रदेश की बात अगर हम करें तो उत्तर प्रदेश में एक जगह है सराय नाहर राय। दोस्तों, ये जगह उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में है और यहाँ से एक तो युद्ध का साक्ष्य मिला है। पूछता है कि मध्य पाषाण काल में युद्ध का प्रथम साक्ष्य कहाँ से मिला है, तो उत्तर हो जाएगा सराय नाहर राय से युद्ध का प्रथम साक्ष्य मिला है। और चार नर कंकाल एक साथ मिले हैं दोस्तों। प्रश्न बन सकता है कि चार नर कंकाल कहाँ से एक साथ मिले हैं, तो सराय नाहर राय से चार नर कंकाल एक साथ मिले हैं। और चूल्हे का भी यहाँ पर साक्ष्य मिला है, आठ चूल्हे यहाँ पर एक साथ थे दोस्तों। उसके बाद दूसरा स्थल है चौपानी मांडो। चौपानी मांडो भी उत्तर प्रदेश में है दोस्तों, इलाहाबाद प्रयागराज में। और यहाँ से मृदभांड, सबसे प्राचीन मृदभांड मिले हैं दोस्तों। मांडो मृदभांड आपको याद रखना है, मौ से मांडो, मौ से मृदभांड। अगर पूछे कि मध्य पाषाण काल में सबसे प्राचीन मृदभांड कहाँ से मिले हैं, तो चौपानी मांडो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। उसके बाद है महदहा। महदहा से सबसे पहले तो स्त्री पुरुष का युगल समाधान मिला है। युगल समाधान मतलब दोस्तों स्त्री और पुरुष दोनों एक ही साथ दफनाए गए होंगे शायद, और दोनों के शवों के कंकाल एक साथ मिले हैं और हड्डियों के आभूषण भी मिलते हैं यहाँ पर। पूछ सकता है कि हड्डियों के आभूषण कहाँ से मिले हैं, तो हड्डियों के आभूषण जो मध्य पुरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल में मिले हैं वह महदहा से मिले हैं दोस्तों। और मृग श्रृंग के छल्ले भी मिले हैं, मतलब मृग के जो सींग होते हैं उसके छल्ले भी हमें महदहा से मिले हैं दोस्तों। उसके बाद है दमदमा। दमदमा से तीन नर कंकाल एक साथ मिले हैं दोस्तों। और नंबर दो चीज, पांच युगल समाधान मिले हैं वहां से। इसके साथ साथ एक जो सबसे इम्पोर्टेंट है लेखिया, जो इलाहाबाद उत्तर प्रदेश प्रयागराज में है, यहाँ से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं, लगभग चौंतीस के आसपास मानव कंकाल मिले हैं। जो प्रश्न बन सकता है कि सर्वाधिक मानव कंकाल कहाँ से मिले हैं, तो दोस्तों लेखिया से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं। मध्य पाषाण काल से अगर कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य देखें तो दोस्तों इसमें यह है कि बागौर जो राजस्थान में है सबसे बड़ा मध्य पाषाणिक स्थल है। प्रश्न पूछ सकता है कि सबसे बड़ा मध्य पा, मध्य पाषाण कालीन स्थल कौन सा है, तो बागौर हमारा सबसे बड़ा सबसे बड़ा मध्य पाषाण कालीन स्थल है दोस्तों। उसके बाद मध्य पाषाण काल के औजार, जैसा कि हम पहले बता चुके हैं, ब्लेड नुमा थे, त्रिकोण थे, क्रोड थे, नवचंद्राकार थे। दोस्तों ये त्रिकोण वाला मतलब ये ऑप्शन में आते हुए UGC NET 2009-10 का अगर आप पेपर देखेंगे हिस्ट्री का, तो उसमें दो बार लगातार दो सालों में पूछा गया है कि मतलब मध्य पाषाण काल के औजार किस प्रकार के थे। तो चार ऑप्शन थे, उसमें से एक ऑप्शन ये दिया था, तो त्रिकोणनुमा थे दोस्तों, ये जरूर याद रखना है दोस्तों। उसके बाद मध्य पाषाण काल में जो औजार थे वह फ्लूटिंग तकनीकी से बनाए जाते थे और साथ ही साथ मध्य पाषाण काल के लोग चित्रकला भी जानते थे। चित्रकला तो पूरा पाषाण काल के भी लोग जानते थे, क्योंकि हमें जो भीमबेटका की गुफाओं से चित्रकला चित्र मिले हैं वह तीनों काल के मिले हैं, निम्न पुरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल एवं नव पाषाण काल, तीन ही आ, कालों के हमें चित्र मिलते हैं। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको और किस तरीके के वीडियो चाहिए। तो दोस्तों आप अगर कमेंट करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे तो आप हमें हौसला देंगे कि हम और भी आगे वीडियो बनाएं और बेहतरीन काम करने के लिए आप हमारा अगर साथ देंगे तो निश्चित तौर पर हम और ज़्यादा उत्सुक होंगे और और ज़्यादा उत्सुकता से हम वीडियो अपलोड करेंगे। और दोस्तों यहाँ पर इस चैनल पर रेगुलर हिस्ट्री के वीडियो अपलोड किए जाएंगे और आपका साथ और आशीर्वाद ज़रूर चाहिए दोस्तों। इसीलिए एक लाइक अगर आप कर भी दें तो कुछ नहीं जाएगा दोस्तों आपका। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए और बेल आइकन प्रेस करके दोस्तों ऑल नोटिफिकेशन में रख दीजिए, क्योंकि जैसे ही अगला वीडियो अपलोड होगा तो सबसे पहले आपको उसकी सूचना मिल जाएगी। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।